ओम शांति। आज मैं आपके सामने अपना एक अनुभव शेयर करना चाहती हूँ जो अर्थपूर्ण है। परमात्मा कहते हैं कि बच्चे, जब तुम मेरी याद में खोए होते हो तो तुम्हारा सोचने का काम भी मैं करता हूँ। तो मैं सोचती थी कि ये कैसे होता है। उसका प्रैक्टिकल अनुभव मुझे हुआ, वो मैं आपके सामने रख रही हूँ। हमारे दिल्ली के पास मानेसर में बहुत बड़ा ओम शांति रिट्रीट सेंटर है, जिसको हम ओआरसी के नाम से जानते हैं। मैं वहाँ गुड़गांव में रहती थी। तो हमारी एक मंथ में एक भट्टी होती थी, तीव्र पुरुषार्थी ग्रुप की भट्टी, सेकंड सैटरडे और संडे को, तो हम मैं कंपलसरी उसको अटेंड करती थी। तो एक दिन मैं अपने घर से गुड़गांव से मानेसर के लिए निकली अपनी भट्टी अटेंड करने के लिए। तो गुड़गांव से मानेसर का जो डिस्टेंस था अराउंड एक घंटे से भी ज़्यादा बाय कार लगता है ऑन रोड, और वो हाईवे है पूरा। तो मैं अपने घर से कार से सेल्फ ड्राइव करके अपनी भट्टी अटेंड करने के लिए मॉर्निंग में घर से निकली। तो मैं रास्ते में अकेले ही जा रही थी। तो मैंने सोचा कि क्या करूँ कि मेरा टाइम बहुत अच्छे से निकल जाए। तो मुझे याद आया कि मैंने गाड़ी में एक सीडी रखी थी बाबा के गानों की, परमात्मा के गीत, जो नई रिलीज़ हुई थी मधुबन से, और वो मैंने सुनी नहीं थी। तो मुझे एकदम याद आया कि ये जो गीत है आज सुनती हूँ क्या किस टाइप के गीत हैं। वो लेटेस्ट सीडी रिलीज़ हुई थी। तो मैंने सीडी निकाल कर वो प्ले की। तो जब मैं वो गाने सुनने लगी, वो गीत बहुत ही अच्छे और टचिंग गीत थे। वो इतने टच, मैं हाईवे पर ही जा रही थी, बल्कि थोड़ा साइड चल रही थी कि कोई गाड़ी आएगी तो निकल जाएगी, और मैं साइड से अपना चल आ, मतलब कि सेफ साइड लेकर गाड़ी ड्राइव कर रही थी। अच्छा, बाबा के गीत, परमात्मा के गीत चालू किए, और वो गीत इतने टचिंग थे, इतने लुभाने थे कि मैं उन गीतों के अर्थ में चली गई। और जैसे खो जाते हैं ना, लवलीन स्थिति जिसको कहते हैं, वो मेरी मंत्र मुग्ध जैसे हो जाते हैं ना, एनीवे मेरे मन में एक कॉर्नर में था कि मैं ड्राइव भी कर रही हूँ, पर मैं उन गीतों में खो सी गई जैसे। तो अचानक चलते चलते दो तीन चार गीत सुने तो बहुत ही अच्छे लगने लगे और लगा मेरा सफ़र तो बहुत अच्छा है। तो अचानक क्या हुआ, मैं गाड़ी, मेरा हाथ कार की स्टीयरिंग पर था और अचानक से हाथ मेरा है स्टीयरिंग पर और किसी ने कोई ऐसी पावरफुल शक्ति और जो बहुत मीठापन था उसमें, एक अजीब सा अलौकिकता थी, मेरे स्टीयरिंग को घुमाया लेफ्ट साइड और लेफ्ट गाड़ी को किया और फिर स्टीयरिंग को राइट करके सीधा कर दिया। तो I was shocked कि ये क्या, हाथ तो मेरा है लेकिन ये टर्न किसने किया गाड़ी को, स्टीयरिंग को किसने घुमाया। तो मैं एकदम हैरान रह गई। और फिर मैंने देखा कि पीछे एक बस थी जो हॉर्न मारती मारती आगे निकल गई। जैसे मेरी गाड़ी साइड हुई और बस पीछे से हॉर्न बजाती बजाती आगे निकल गई। मे बी कि मैं वो मेरे से रास्ता मांग रही होगी या और मैं बाबा की याद में खोई हुई थी, उन गीतों में इतना खो गई थी तो मुझे ध्यान नहीं रहा, मुझे सुनाई नहीं दिया। तो ये अनुभव, मैंने सोचा ये मेरे साथ क्या हुआ, तो एकदम मुझे क्लिक किया और मेरे मन में याद आई, ओ बाबा ये तो आप थे, मैं तो जैसे खो गई थी। तो बाबा ने मेरी गाइड को मेरी गाड़ी को साइड किया और उसके बाद सीधा कर दिया और जो ट्रैफिक आ रहा था वो पीछे से आना शुरू हो गया या आ रहा था, मतलब कि गाड़ियों को रास्ता मिल गया। तो ये था कि मैं बाबा के गीतों में और उनके वर्ड्स में इतना डीपनेस में चली गई, जिसको हम बोलते हैं लवलीन स्थिति या खो जाना या जिसको कहते हैं समा जाना। तो ऐसी सिचुएशन मेरे साथ क्रिएट हो गई थी उन गीतों को सुनते सुनते। तो ये अनुभव जब मैंने किया तो मैं थोड़ी देर के लिए गाड़ी खड़ी करके और सोचने लगी कि ये क्या। तुरंत मुझे भगवान के महावाक्य याद आए कि भगवान ने कहा था कि बच्चे, जब तुम मेरी याद में खोए होते हो तो मैं सोच, तुम्हारे सोचने का काम भी खुद करता हूँ।
तो ये मेरा उस समय का अनुभव था कि जो, क्योंकि ये संकल्प मेरे अंदर चलता था कि हम भगवान की याद में खोते हैं तो भगवान हमारा काम कर देता है। तो क्वेश्चन मार्क लगता था कि कैसे भगवान काम करता है, पता नहीं। तो वो संकल्प जो पूरा किया वो इस अनुभव के साथ कि जब मैं खो गई, उसमें लीन हो गई परमात्मा के गीत में और परमात्मा में, तो उन्होंने ही आकर ये काम किया। तो ये था प्रैक्टिकल अनुभव कि कैसे जब हम परमात्मा की याद में लीन रहते हैं, लवलीन हो जाते हैं, खो जाते हैं, समा जाते हैं कुछ समय के लिए, तो उस समय परमात्मा हमारे उस कार्य को करते हैं, मदद करते हैं। तो इससे क्या, क्या हमने निष्कर्ष निकाला कि हम परमात्मा हमारे साथ सदा होते हैं। ये बात अलग है कि हम अपनी ही दुनिया के संकल्पों में इतने बिज़ी हो जाते हैं, काम में इतने बिज़ी हो जाते हैं कि हमें उनकी मदद का अनुभव नहीं होता। तो जब हम एकांतवासी बनते हैं और उनके प्यार में खो जाते हैं तो हमें उनकी मदद का स्पष्ट अनुभव हो जाता है। तो ये था कि मन की एकाग्रता और एकांतवासी होकर रहना या अंतर्मुखी होकर रहने से हम परमात्मा की मदद वो हमें हमेशा कर रहे होते हैं, पर वो हमें महसूस नहीं होती। पर जब हम इस स्थिति में होते हैं तो हमारा कनेक्शन परमात्मा के साथ इतना क्लियर और करेक्ट और एक्यूरेट होता है कि उनकी डायरेक्ट मदद वो हमें कैसे कर रहे हैं वो हम जान पाते हैं। तो ये मेरा एक मीठा सा अनुभव था। और उसके बाद मैं धीरे ओआरसी पहुंची, इतनी खुशी थी, इतना उमंग उत्साह था कि भगवान ऐसे आकर भी मदद करता है। ये तो मालूम था कि वो किसी न किसी रूप में आ जाता है, किसी को भेज देता है, किसी को निमित्त बना देता है, लेकिन इस तरह का अनुभव कि स्टीयरिंग पर मेरा ही हाथ है लेकिन उसको घुमा कोई और रहा है, ये अनुभव तो मैंने सोचा भी नहीं था कि भगवान ऐसे आकर भी मदद करता है। तो ये थी उसकी डायरेक्ट मदद, मतलब किसी को उसने भेजा तो वो आत्मा निमित्त बनकर मेरे साथ सामने आई और उसने मेरी मदद की। लेकिन यहाँ तो कोई व्यक्ति भी नहीं आया था, यहाँ तो किसी शक्ति ने कार्य किया, किसी पावर ने कार्य किया। और उस पावर का अनुभव इतना अलौकिक, इतना अनूठा था कि मैं बहुत देर तक इसी के बारे में सोचती रही, ये कितनी अनोखी और अजीब शक्ति थी जिसने ये कार्य किया। तो ये छोटा सा अनुभव है, लेकिन परमात्मा की डायरेक्ट वो हमें कैसे मदद करते हैं, अगर हमारी बुद्धि की लाइन उनके साथ बिजी होती है या क्लीन और क्लियर होती है, तो उनकी मदद का डायरेक्ट अनुभव हमें होता है कि वो हमें कैसे मदद करते हैं। एक होती है डायरेक्ट मदद, एक होती है इनडायरेक्ट मदद। तो डायरेक्ट ये थी डायरेक्ट मदद। इनडायरेक्ट मदद वो किसी को निमित्त बनाकर भेजें और उनके द्वारा कार्य हो जाए, और फिर हम बाद में सोचते हैं अच्छा कोई आया था, वो कार्य करके चला गया। लेकिन यहाँ तो कोई आया भी नहीं था, किसी शक्ति ने कार्य किया। तो आप खुद ही सोचिए ये शक्ति कौन सी हो सकती है, ये कौन सी पावर थी जिसने ये मदद की। तो क्योंकि मैंने इसको महसूस किया तो इसकी फीलिंग मैं पता नहीं वर्ड्स में आपके सामने एक्सप्लेन कर पा रही हूँ या नहीं, पर वो बहुत मीठी मीठी फीलिंग थी, एक डिफरेंट फीलिंग थी। तो ये परमात्मा की डायरेक्ट मदद थी। तो एक डायरेक्ट होती है, एक इनडायरेक्ट होती है। कभी-कभी हमें इनडायरेक्ट मदद भी पता लगती है। सपोज़ एक बार ऐसा ही हुआ था, गाड़ी रास्ते में ख़राब हो गई, चारों तरफ ट्रैफिक ट्रैफिक, बीच में गाड़ी ख़राब। तो हम तो क्या करते हैं, हम बाबा के बच्चे, कि हम उसकी याद में बैठ जाते हैं कि अब हम क्या कर सकते हैं। तब कैसे वो मदद करता है फिर हम देखते हैं, हम उनकी याद में बैठते हैं, अब ये गाड़ी ख़राब हो गई है, अब आप ही करिए, हम चारों तरफ से घिरे हुए हैं, इतना दिल्ली में ट्रैफिक होता है कि हम इधर-उधर गाड़ी मूव भी नहीं कर सकते, और गाड़ी ख़राब हो गई और हमारी गाड़ी की वजह से ही बहुत सारा ट्रैफिक जाम हो गया। अब ऐसी सिचुएशन में क्या करें, किसको बुलाएं? तो उसकी याद में बैठ गए। तब किसी आत्मा को निमित्त बनाकर परमात्मा ने भेजा, भगवान ने भेजा, और वो गाड़ी को उन्होंने साइड करके रिपेयर किया और गाड़ी स्टार्ट हुई। तो जो पहला पॉइंट था जो मुझे अनुभव हुआ वो था परमात्मा डायरेक्ट कैसे मदद करते हैं।
अगर हम बुद्धि क्लियर है, उसमें खोए हैं, तो उसकी मदद हमें डायरेक्ट मिलती है। और दूसरा जो मैंने शेयर किया वो था कि कैसे इनडायरेक्ट वो हमारी मदद करते हैं। तो भाई और बहनों, ये अनुभव इसलिए शेयर किया है कि भगवान पर विश्वास रखिए। अगर आप मन से सच्चे हैं, दिल से साफ हैं और उसकी याद में सब कुछ उसको सौंप कर बैठ जाते हैं, चाहे आपको किसी भी ज्ञान की समझ है या नहीं है, वो मदद करने आएगा। ये बात अलग है कि उसको मदद करने का तरीका अलग-अलग होता है, वो अपनी रीति से मदद करता है, लेकिन आप बुद्धि से साफ हैं, बुद्धि क्लीन है और दिल साफ है, तो आप महसूस करेंगे उसे कभी भी किसी भी स्थान पर भी उसको याद कर लो, किसी भी मुसीबत में उसको याद कर लो, वो आपको मदद करने आएगा, चाहे डायरेक्ट चाहे इनडायरेक्ट। तो इसलिए सभी भाइयों बहनों से मैं यही कहूँगी, ये तो एक अनुभव शेयर किया है, ऐसे पता नहीं कितने अनुभव हैं। तो इन शॉर्ट मैं आपको यही कहना चाहती हूँ कि भगवान पर भरोसा रखें, विश्वास रखें, निश्चय रखें और थोड़ी कभी-कभी वो हमारी धैर्यता की परीक्षा भी लेता है, तो पेशेंस रखें। अचानक कोई बड़ी प्रॉब्लम आ जाए तो हम क्या करते हैं, अधीर हो जाते हैं, घबरा जाते हैं, इम्पेशेंट हो जाते हैं। उस समय अपने मन की स्थिति को ठीक रखना है और वेट एंड वॉच, उसको याद करो, आप हमारी मदद करो और वेट एंड वॉच करो। अगर फिर वो मदद ना करे, ऐसा हो नहीं सकता। तो परमात्मा में अपनी आस्था बनाए रखें और विश्वास करें, उस पर निश्चय करें। वो हमारा पिता है, इसीलिए हम उसको गॉड फादर कहते हैं। सभी जानते हैं ना कि वो हमारा गॉड फादर है। तो पिता मुसीबत में अपने बच्चे की मदद ना करे, ऐसा हो नहीं सकता। तो परमात्मा में निश्चय रखें। और हम brahmakumaris सेंटर्स में ये सिखाते हैं राजयोग मेडिटेशन, जिससे कैसे आप परमात्मा से करेक्ट कनेक्ट हो सकते हैं डायरेक्ट, बिना किसी गुरु के, बिना किसी की हेल्प के आप डायरेक्ट परमात्मा से जुड़ सकते हैं। और उस राजयोग मेडिटेशन का आप अभ्यास करेंगे तो आप परमात्मा की डायरेक्ट मदद महसूस कर सकते हैं। तो ये राजयोग मेडिटेशन हम ब्रह्मा कुमारी सेंटर्स में फ्री ऑफ कॉस्ट सिखाया जाता है और हमारे वर्ल्ड वाइड सभी ब्रह्मा कुमारी सेंटर्स हर जगह पर पाँच छः किलोमीटर के अंदर हंड्रेड परसेंट एक सेंटर भारत में है और निःशुल्क सिखाया जाता है। इसलिए वहाँ जाकर आप योग मेडिटेशन सीखें और परमात्मा के नज़दीक आएँ, क्योंकि वर्तमान समय परिस्थितियाँ कभी अनुकूल होती हैं, कभी प्रतिकूल होती हैं, तो उसकी मदद की ज़रूरत बहुत बहुत ज़्यादा है। तो आप इस मेडिटेशन को सीखें। ये मेरे मन में विचार आया था तो मैंने आपके समक्ष सुनाया ताकि आप भी इसको जानें। ओम शांति।